Hey guys, welcome back to Lilavati classes. और आज का जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है वो है BRICS. लास्ट क्लास में आपने देखा होगा हम लोगों ने जी सेवन ऑर्गेनाइजेशन की बात करी थी, या ग्रुपिंग कह सकते हैं आप, उसकी बात करी थी, जिसमें हमने देखा था कि जी सेवन क्या है, एक डेवलप्ड इकोनॉमी की ग्रुपिंग है। ठीक है, उसमें जो कंट्रीज़ थी वो क्या थी, वो कंट्रीज़ थी जो मेजर डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं वर्ल्ड की। वहीं अगर हम BRICS की बात करें तो BRICS में हम उन इकोनॉमीज़ की बात करेंगे जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ है, या कह दीजिए वर्ल्ड की लीडिंग इमर्जिंग इकोनॉमीज। मतलब हम उन देशों की बात करने जा रहे हैं जो विश्व की उभरती हुई अर्थव्यवस्था को दर्शा रहे हैं। तो चलिए इसी के साथ BRICS के बारे में जानना शुरू करते हैं। अगर हम सबसे पहले BRICS की बात करें, वो एक नाम दिया गया है, एक एक्रोनिम दिया गया है किसको, grouping of the world's leading emerging economies, यानी कि विश्व की उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का जो एक समूह है उसको ये नाम दिया गया है। अगर हम BRICS की बात करें तो ये जो BRICS है यानी कि BRICS, ये शुरुआत से ऐसा नहीं था। इनिशियली जब ये बना तब इसका नाम था ब्रिक, यानी कि BRIC, जो क्या दिखाते थे, दे टुगेदर रिप्रेजेंट एक significant share of world production and population. और इसकी स्थापना कब हुई है, यानी कि ये कब फॉर्म हुआ है, ये 2009 में बना है। और साथ-साथ 2010 में south africa ने जब इस ग्रुपिंग को ज्वाइन किया, जब इन वर्ल्ड की लीडिंग इमर्जिंग इकोनॉमीज को ज्वाइन किया, तब से इसका नाम क्या कहलाया गया, BRICS, यानी कि BRICS। ओके, तो I hope कि अब आपको BRICS की थोड़ी सी हिस्ट्री भी पता चल गई होगी और BRICS किस कंट्रीज़ को या किन कंट्रीज़ों को ये नाम दिया गया है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। वहीं अगर हम BRICS के बारे में और देखें तो जो BRICS है वो एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन नहीं है। जैसा कि आपने देखा होगा लास्ट क्लासेस आप लोगों ने अगर अटेंड की होंगी, और जो व्यूअर्स आज हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं वो और ऑर्गेनाइजेशन जिनसे हम डील कर चुके हैं उन्हें चैनल पर प्लेलिस्ट है ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के नाम से, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं या फिर आप आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो अभी तक जो हमने ऑर्गेनाइजेशन देखी उसमें से कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी थी जिन्हें हम कह रहे थे कि ये एक इंटरनेशनल इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। वहीं अगर हम BRICS की बात करें तो ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, मतलब ये एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन नहीं है और ना ही हमने इसे किसी संधि, किसी एग्रीमेंट या किसी ट्रीटी के द्वारा बनाया है। ये बेसिकली क्या है, सिंपल पांच देशों का एक एकीकृत प्लेटफॉर्म है जो वर्ल्ड की फाइव लीडिंग इमर्जिंग इकोनॉमीज थी उनको एक साथ जोड़ा गया है और उनको एक प्लेटफॉर्म दिया गया है और उस प्लेटफॉर्म का नाम क्या रखा गया, BRICS रखा गया है। साथ साथ अगर हम इसकी बात करें तो ये वर्ल्ड की 40% पॉपुलेशन होल्ड करते हैं। सीधी सी बात है, BRICS में india और china आएंगे तो ये ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा वर्ल्ड की पॉपुलेशन इन दो मेजर कंट्रीज़ के पास है और साथ साथ ये 30% जीडीपी को भी होल्ड करते हैं। तो ये कुछ मेजर फैक्ट्स हो गए BRICS के बारे में। आगे अगर हम BRICS के मेंबर्स की बात करें तो एज सच BRICS के मेंबर, BRICS अपने नाम में खुद ही बताता है कि उसके कौन-कौन से मेंबर हैं, जिसमें बी आर आई सी एस में जो बी है वो डिनोट करता है brazil को, वहीं आर डोनेट करता है Russia, then I for India, C for China और जो रिसेंट 2010 में इसमें एक मेंबर जुड़ा एस से, वो क्या है, south africa. तो BRICS सिंपल है for Brazil, Russia, India, China and South Africa. वहीं अगर हम बात करें तो देखो अमेरिकन कॉन्टिनेंट से एक कंट्री को लिया गया है यहाँ पर brazil, जो साउथ अमेरिका से ली गई है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से हम देखें तो एक कंट्री आती है south africa, और जो रेस्ट तीन मेजर कंट्रीज हैं वो कहाँ से आ रही हैं, एशियन कॉन्टिनेंट से। तो ये तो बात हो गई इसके सदस्य देश की, या आप सिंपल ऐसे भी कह सकते हैं कि जो BRICS के मेंबर हैं वो चार कॉन्टिनेंट से आते हैं, एक अमेरिकन कॉन्टिनेंट से, दूसरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से और एशियन कॉन्टिनेंट से, और एक कहाँ से आता है, यूरोपियन कॉन्टिनेंट से, क्योंकि russia, यूरोप और एशिया दोनों का पार्ट है। तो पांच मेंबर चार कॉन्टिनेंट से आते हैं और क्या बनाते हैं, BRICS बनाते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आता है एरियाज ऑफ कोऑपरेशन, यानी कि BRICS कहाँ कहाँ सहयोग करता है। तो BRICS के अगर जो सहयोग के क्षेत्र हैं वो हैं इकोनॉमिक कोऑपरेशन यानी कि आर्थिक सहयोग, people to people exchange, political and security of cooperation and cooperation mechanism. तो ये बेसिकली चार हैं, इनके बारे में डिटेल में नहीं जाना, बस थोड़ा सा समझ लीजिए। अगर इकोनॉमिक कोऑपरेशन की बात हो रही है तो यानी कि हमें जो BRICS की इकोनॉमी है उनको और रैपिडली ग्रो करना है, सिंपल टर्म्स में आप ये कह सकते हैं। वहीं पीपल टू पीपल एक्सचेंज का मतलब है कि रिलेशंस को और गहरा बनाना है, डीपर करना है रिलेशंस को, साथ साथ फ्रेंडशिप को बढ़ाना है और बॉन्डिंग बनानी है BRICS कंट्रीज के बीच में। वहीं पॉलिटिकल एंड सिक्योरिटी कोऑपरेशन यानी कि राजनीतिक और सुरक्षा सहयोग से मतलब है कि पीसफुल करना है वर्ल्ड को, साथ साथ सिक्योरिटी देनी है कंट्रीज को। हेंस इस तरह से जो BRICS है वो अपने मेंबर्स और जो वर्ल्ड की और अदर इकोनॉमीज है उनके साथ कोऑपरेट करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इकोनॉमिक कोऑपरेशन की, जैसे हमने बात करी तो इकोनॉमिक कोऑपरेशन के ही रिजल्ट निकल कर आए दो, एक था न्यू डेवलपमेंट बैंक और एक अभी हम आगे देखेंगे that is C R A, contingent reserve arrangement. तो सबसे पहले बात करते हैं अगर हम न्यू डेवलपमेंट बैंक की, जब भी BRICS की बात आएगी तो न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात ज़रूर आएगी। एनडीबी की अगर हम बात करें तो ये एनडीबी का लोगो है, आप देख सकते हैं। और एनडीबी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? शंघाई में। मुख्यालय कहाँ है नेशनल डेवलपमेंट बैंक का? शंघाई। ध्यान दीजिए, BRICS का हेडक्वार्टर नहीं है, न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है और वो कहाँ पर है? शंघाई में। बेसिकली ये क्यों बनाया गया? ये इसलिए बनाया गया ताकि रिसोर्सेज दी जाएं इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। किसको रिसोर्सेज दी जाएं? BRICS नेशन को, और जो दूसरी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वर्ल्ड में उनको सुविधा दी जाए, रिसोर्सेज दी जाए ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर भी बिल्डअप कर पाएँ और एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एक सतत विकास हो सके। और इसके लिए जो एक संस्था बनाई गई वो क्या था? New development bank. Okay, next अगर हम इसी की बात करें कि कब ये न्यू डेवलपमेंट बैंक बना। अब न्यू डेवलपमेंट बैंक क्या है ये हमने देख लिया, हेडक्वार्टर कहाँ है ये हमने जान लिया। अब बात आती है कि कब ये बनाया गया। तो जब BRICS का सिक्स्थ समिट हुआ फोर्टलीजा में, फोर्टलीजा एक जगह है brazil में ही, 2014 में जब ये समिट हुआ वहीं पर एक एग्रीमेंट साइन किया गया न्यू डेवलपमेंट बैंक के लिए। और न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना कब होती है? 2014 में। आप सिंपल ये भी कह सकते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक कब बना? 2014 में, जब BRICS का सिक्स्थ समिट हुआ फोर्टलीजा में। और ये क्यों बनाया गया? ताकि कोऑपरेशन को बढ़ाया जा सके BRICS नेशंस के बीच में और ये एक मल्टीलेटरल और रीजनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की तरह काम करे। साथ साथ इसके कुछ की ऑफ एरियाज थे ऑपरेशन के कि मतलब कहाँ कहाँ एनडीबी मदद करेगा, कहाँ कहाँ रिसोर्सेज प्रोवाइड कराएगा। तो वो क्या है? क्लीन एनर्जी के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, infrastructure, irrigation, sustainable urban development and economic cooperation हो सारे मेंबर्स के बीच में। यहाँ यहाँ पर ये ऑपरेट करता है एनडीबी। और साथ ही साथ इसका जो फंक्शन है वो ये है कि BRICS में जो भी मेंबर्स हैं वो एनडीबी में अपनी एक इक्वल राइट पोजीशन होल्ड करते हैं, मतलब सारे ही मेंबर्स को बराबर के अधिकार दिए गए हैं एनडीबी में। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं जो सेकंड रिजल्ट निकल कर आता है इकोनॉमिक कोऑपरेशन का, वो था CRA. एनडीबी हमने देख लिया। नेक्स्ट रिजल्ट क्या था? CRA, that is contingent reserve arrangement, जिसे आप क्या कह सकते हैं? आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी एक कंटिजेंसी फंड है, तो उससे ही थोड़ा सा लिंक करेंगे ताकि ये आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। कंटिजेंसी फंड जिसे हम आकस्मिकता निधि के नाम से भी जानते हैं, ये बेसिकली कब हम यूज़ करते हैं? जब कोई इमरजेंसी आ गई है, फंड इतनी जल्दी पूरा पार्लियामेंट से पास नहीं कराया जा सकता, तो हम उस फंड को यूज़ कर लेते हैं। सिमिलरली ये भी एक इसी तरीके का अरेंजमेंट है जो बनाया गया BRICS नेशंस के लिए। और ये इसीलिए, और ये भी कब बना? 2014। सेम फोर्टलीजा समिट जब हुआ, जब फोर्टलीजा में समिट हुआ 2014 में, यानी कि सिक्स्थ BRICS summit जब हुआ, तभी एनडीबी के साथ ही इसको भी पास ऑन किया गया और एक नया अरेंजमेंट बनकर आया, that is contingent reserve arrangement, यानी कि आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। और ये क्यों बना? ताकि जो भी कंट्रीज़ हैं, जो भी BRICS के नेशन हैं, उन्हें हम एक शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी सपोर्ट दे सकें। अगर कोई उनके यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है या बीओपी क्राइसिस आ जाता है तो उस टाइम में उन्हें फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड की जा सके। और ये इसीलिए था जैसे कि अगर वर्ल्ड में किसी भी इकोनॉमी को अगर पैसों की ज़रूरत होती है, अगर उसके यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस आ चुके हैं, तो वो वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ पे डिपेंड होते हैं। तो इसी तरह इसी कॉम्पिटेंट नेचर में ही BRICS ने अपने लिए एक रिजर्व अरेंजमेंट तैयार किया और उसका नाम क्या दिया, CRA, यानी कि कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट, जिसे वो तब BRICS नेशन यूज़ कर सकते हैं जब उनके यहाँ कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है। तो I hope कि अब आपको BRICS के बारे में समझ में आ गया होगा कि BRICS में कौन-कौन से नेशन हैं, क्या-क्या मेजर इन्वॉल्वमेंट हुई है उनकी, क्या इकोनॉमिक कोऑपरेशन के थ्रू रिजल्ट निकल कर आए हैं जो अक्सर न्यूज़ में भी बने रहते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक कई बार पेपर में भी पूछा गया है। सो आई होप कि अब आपको BRICS के बारे में एक पूरी जानकारी मिल गई होगी। आप हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Till then take care, good bye.